anterior uveitis किसका इन्फ्लामेशन है? यूविया के एंटीरियर पार्ट का। इसमें क्या आता है? आइरिस आता है। और क्या आता है? जो सिलियरी बॉडी होते हैं उसके दो पार्ट होते हैं, पार्स प्लाइकेटा आगे रहता है, पार्स प्लेना पीछे रहता है। तो जो पार्स प्लाइकेटा है उसका इन्फ्लामेशन, तो आइरिस से पार्स प्लाइकेटा तक के इन्फ्लामेशन को anterior uveitis कहा जाता है। जब आइरिस का इन्फ्लामेशन हो तो आयराइटिस, जब सिलियरी बॉडी का इन्फ्लामेशन हो तो साइक्लाइटिस, जब दोनों का इन्फ्लामेशन हो तो आइरिडोसाइक्लाइटिस। और इसमें किसका होगा? पार्स प्लाइकेटा का और आइरिस का। आगे इटियोलॉजी, तो इन्फेक्शियस, इसके क्या कारण है? इन्फेक्शियस रीजन हो सकता है, जैसे बैक्टीरिया हो सकता है, बैक्टीरिया में ग्रेनुलोमेटस बैक्टीरिया हो सकते हैं, पायोजेनिक बैक्टीरिया। ग्रेनुलोमेटस बैक्टीरिया जैसे ट्यूबरकुलस, लेप्रोमियोटस, सिफिलिस वाले बैक्टीरिया। आगे पायोजेनिक बैक्टीरिया हो सकते हैं जैसे स्ट्रेप्टोकोकस, स्टेफाइलोकोकस, गोनोकोकस। फंगस हो सकती है जैसे एस्परजिलस और कैंडिडा हो सकती है। आगे वायरस हो सकता है, cytomegalovirus, herpes simplex virus, HIV virus. साथ ही साथ पैरासाइट हो सकते हैं जैसे टोक्सोप्लाज्मा या फिर ओन्कोसर्केसिस या फिर रिकेट्सिया हो सकता है जैसे एपिडेमिक टाइफस। तो नॉन इन्फेक्शियस कॉज भी रहते हैं uveitis के, जैसे ऑटो इम्यून, ऑटो इम्यून जैसे H L A associate auto immune में क्या आ जाएगा? सार्कोडियोसिस या जुवेनाइल रूमेटॉइड आर्थराइटिस, या फिर अदर कॉज जो अदर सिस्टमिक डिसीज होती है ऑटो इम्यून जैसे पेन, पॉलीआर्थराइटिस नोडोसा और सोरियोसिस, तो ये भी uveitis कर सकते हैं। उसके अलावा एटोपिक एलर्जी वाले जैसे एयरबोर्न डिसीजेस ये आ जाएंगे, या फिर ट्रोमा की वजह से यदि कोई परफोरेटिंग ट्रोमा हो गया है, ओकुलर ट्रोमा हो गया है, तो उससे भी uveitis हो सकता है। टॉक्सिन हो सकते हैं, एंडोटॉक्सिन जो बॉडी में बनते हैं उन टॉक्सिन की वजह से uveitis हो, जैसे ऑटोटॉक्सिन या फिर माइक्रोबियल टॉक्सिन की वजह से हो सकता है, या फिर आंख में ही एंडो ओकुलर एंड ओकुलर टॉक्सिन यदि बने, जैसे कि ओकुलर हेमरेज हुआ, इंट्राओकुलर हेमरेज में भी टॉक्सिन बन सकते हैं, या फिर एक्सोजेनस जो बाहर से आए हैं जैसे इरिटेटिंग केमिकल, ये जो हैं ये भी, अ, uveitis कर सकते हैं। आगे इडियोपैथिक अननोन कॉज, तो ये इन्फेक्शियस हो गया, नॉन इन्फेक्शियस होता है। एक तीसरा कारण होता है मस्क्वार्डे सिंड्रोम। इसमें क्या होता है, इसमें यूविया का इन्फ्लामेशन होता है, ये मिमिक करता है uveitis की तरह, ये इम्यून, अ, मीडिएट नहीं होता है। इसमें क्या कंडीशन आएगी, नॉन नियोप्लास्टिक कंडीशन आ सकती है, नियोप्लास्टिक कंडीशन आ सकती है। नॉन नियोप्लास्टिक कंडीशन जैसे रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा, रेटिनल डिटेचमेंट, या फिर नियोप्लास्टिक कंडीशन जैसे लिम्फोमा और ल्यूकेमिया आ सकते हैं, ये भी uveitis करेंगे। अब ये सिम्टम क्या होते हैं uveitis के? Uveitis के सिम्टम होंगे pain, photophobia, redness, defective vision और लेक्राइमेशन, ये फीचर रहेंगे।
साइन की बात की जाए तो जैसे लिड से स्टार्ट करते हैं तो लिड में एडिमा मिलेगा, सरकम कॉर्नियल कंजेशन मिलेगा। ये एक इंपॉर्टेंट फाइंडिंग है यूवीआइटिस में। तो जो बल्बर कंजक्टाइवा है, कंजक्टाइवा उसमें इन्फ्लामेशन कहाँ मिलेगा? सरकम कॉर्नियल। मतलब यदि हम कॉर्निया देखेंगे तो ये रेडिएटिंग अपने को कॉर्निया यदि है तो सरकम कॉर्नियल मतलब कॉर्निया के पास इन्फ्लामेशन मिलेगा। जबकि कंजक्टिवाइटिस यदि होता तो उसमें बल्बर कंजक्टाइवा के पेरीफेरी में पाया जाता है। यदि बल्बर कंजक्टाइवा के पेरीफेरी में इन्फ्लामेशन, पेरी, पेरीफेरी में इन्फ्लामेशन पाया जाता है, कंजेशन पाया जाता है पेरीफेरी में, जबकि यहाँ सरकम कॉर्नियल है, कॉर्निया के अराउंड। आगे कॉर्निया, कॉर्निया में क्या साइन मिलेंगे? कॉर्निया में एडिमा मिल सकता है, कॉर्नियल एडिमा। और क्या मिल सकते हैं? केरेटिक प्रेसिपिटेट मिलेंगे। केरेटिक प्रेसिपिटेट क्या होते हैं? ये प्रोटीनियस सेलुलर डिपॉजिट होते हैं। कहाँ डिपॉजिट होते हैं? कॉर्निया पे। एक्वस के फ्लो की वजह से डिपॉजिट होते हैं। तो क्या कैसे जमा हो जाएंगे ये कॉर्निया पे? ये ट्रायंगुलर फैशन में जमा हो जाते हैं। कैसे जमा हो जाते हैं? ट्रायंगुलर फैशन में ये जमा हो जाते हैं इंफीरियर पार्ट पे। तो इसमें तीन तरह के केपीस हैं। एक मटन फेस फेट केपीस है। मटन फेट केपीस किस में पाए जाते हैं? जो ग्रेनुलोमेटस कंडीशन होती है, जैसे ट्यूबरकुलस, लेप्रोमिएटस और सिफिलिस, उसमें मटन फेट केपीस पाए जाते हैं। या फिर दूसरा होता है स्मॉल या मीडियम साइज केपीस, इन्हें ग्रेनुलर केपीस भी कहा जाता है। ये नॉन ग्रेनुलोमेटस कंडीशन में मिलते हैं, जैसे बैक्टीरियल स्टेफाइलोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस। आगे बात की जाए फाइन केपीस, इन्हें क्या बोलते हैं? सैटेलाइट, मतलब स्टीलेट केपीस भी कहा जाता है, स्टीलेट केपीस भी कहा जाता है। और ये किस में मिलते हैं? साइटोमेगालोवायरस, हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस में मिलते हैं। तो कॉर्निया में अपन ने देख लिया कॉर्नियल एडिमा, केरेटिक प्रेसिपिटेट। अब हम देख रहे हैं एंटीरियर चेंबर। एंटीरियर चेंबर में सेल मिल सकती है, एक्वस सेल मिल सकती है, एक्वस फ्लेयर मिलेगी। क्या होता है फ्लेयर? एक्वस सेल कैसे देखेंगे? स्लिट लैंप एग्जामिनेशन करके। एक्वस फ्लेयर भी कैसे और सेल दोनों स्लिट लैंप एग्जामिनेशन से देखेंगे। एक्वस फ्लेयर क्या होता है? जो प्रोटीन लीक करता है एंटीरियर चेंबर में, तो वो ऐसा दिखता है जैसे बंद अंधेरे में यदि लाइट आ रही हो तो अपने को देखता है टेंडलाइज, टेंडल इफेक्ट दिखता है, या ब्राउनी मूवमेंट बोलते हैं, जैसे धूल के कण जैसे चलते हैं, ऐसे अपने को प्रोटीन दिखेंगे, तो एक्वस फ्लेयर मिलेगा। ये अर्लीस्ट साइन रहेगा यूवीआइटिस का। आगे हाइपोपियन मिलेगा। आइरिस, आइरिस में नोड्यूल मिलते हैं। ये टिपिकल फीचर है ग्रेनुलोमेटस uveitis का कि उसमें नोड्यूल मिलते हैं। किस तरह के नोड्यूल मिलेंगे? जैसे कोपीस नोड्यूल और बसाका नोड्यूल। जो कोपीस होते हैं वो प्यूपिलरी बॉर्डर पे पाए जाते हैं। जैसे यदि ये आंख की प्यूपिल है तो इसकी बॉर्डर पे ये अपने को मिलेंगे, तो प्यूपिल की बॉर्डर पे अपने को मिलते हैं कौन से नोड्यूल? कोपीस नोड्यूल। और जो बसाका नोड्यूल होते हैं वो नियर the कोलोरेट, जो कोलोरेट होता है आइरिस में तो उसके नियर मिलते हैं। यदि ये प्यूपिल है तो अपनी आइरिस में ही के में ही ये नियर the कोलोरेट जो मिलते हैं वो क्या हो जाएगा अपने बसाका नोड्यूल। आगे पोस्टीरियर साइनिकी मिल सकते हैं। पोस्टीरियर साइनिकी क्या है? आइरिस लेंस से टच हो रही है, लेंस कैप्सूल से, तो पोस्टीरियर साइनिकी बनेगी। तो सेगमेंटल कुछ कुछ हिस्सा यदि टच है तो, रिंग मतलब पूरी उसकी बॉर्डर जो है ना वो पूरी टच कर रही है, या फिर टोटल मतलब पूरा टच कर दिया। तो यदि कुछ पार्ट करा हैगा तो वो सेगमेंटल, पूरी रिंग करी है तो रिंग, उसके अलावा हो जाएगा टोटल, पूरा पार्ट अटैच हो गया। जो सेगमेंटल है यदि उसमें प्यूपिल डायलेट होती है तो फोस्टून प्यूपिल मिलती है। सेगमेंटल में फोस्टून प्यूपिल कैसे मिलती है कि यदि वो डायलेट होगी प्यूपिल तो वो पूरी तरीके से डायलेट नहीं हो पाएगी, जो साइनी के बने पार्ट है वो डायलेट नहीं हो पाएंगे, तो इस तरह से अपने को फोस्टून प्यूपिल मिलती है। आगे कॉम्प्लिकेशन क्या डेवलप हो सकती है यूवीआइटिस में? यूवीआइटिस में कॉम्प्लिकेटेड कैटरेक्ट हो सकता है। जो आइरिस है वो साइनिकी बन रहे हैं, लेंस को डैमेज कर रहे हैं, तो कैटरेक्ट डेवलप हो सकता है। सेकेंडरी ग्लूकोमा डेवलप हो सकता है, उसमें हाइपोपियोन है मतलब ऑब्स्ट्रक्शन होगा, सेकेंडरी ग्लूकोमा हो सकता है। और क्या हो सकता है? सिस्टोइड मैकुलर एडिमा हो सकता है या पेपिलाइटिस हो सकता है। इसकी डीडी क्या है कि जो एक्यूट रेड आई की डीडी है इसमें anterior uveitis की। एक्यूट रेड आई कहाँ कहाँ मिलती है? अपने को एक्यूट बैक्टीरियल कंजक्टिवाइटिस में मिलती है red eye, acute congestive glaucoma में मिलती है, और कहाँ मिलती है? anterior uveitis, जिसे आइरिडोसाइक्लाइटिस भी कहा जाता है, एक्यूट आइरिडोसाइक्लाइटिस में रेड आई मिलती है। तो ये तीनों डीडी हो जाएंगी, मतलब दोनों डीडी हो जाएगी, क्या एक्यूट कंजेस्टिव ग्लूकोमा और दूसरा हो जाएगा एक्यूट बैक्टीरियल कंजक्टिवाइटिस। आगे इन्वेस्टिगेशन में क्या करेंगे? Routine examination, urine, stool, x-ray, MRI, CT scan, क्योंकि मल्टीपल डिसीज से ये एसोसिएट होता है। आगे ट्रीटमेंट के लिए साइक्लोप्लेजिक देंगे, ये क्या करेगा? पेन को रिड्यूस करेगा, साथ ही साथ क्या करेगा? ये साइनिकी को प्रिवेंट करेगा। कॉर्टिकोस्टेरॉइड देंगे, जो इन्फ्लामेटरी कंडीशन है, नॉन इन्फेक्शियस कंडीशन है उनके लिए। एनसेड देंगे, पेन रिड्यूस करेगा। इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग देंगे यदि स्टेरॉइड से, स्टेरॉइड से यदि इफेक्ट नहीं आ रहा है तो। एंटीबायोटिक देंगे इन्फेक्टिव वाले में, और डार्क गॉगल यूज़ करेंगे फोटोफोबिया को प्रिवेंट करने के लिए, और हॉट फोमेंटेशन दी जाती है। स्पेसिफिक ट्रीटमेंट यदि किसी ट्यूबरकुलस है तो उसमें एटीटी दे देंगे, एंटी ट्यूबरकुलर थेरेपी। किसी को सिफिलिस है तो पेनिसिलिन दे देंगे, स्पेसिफिक थेरेपी। आगे है ट्रीटमेंट ऑफ कॉम्प्लिकेशन, जो कॉम्प्लिकेशन है उनका ट्रीटमेंट। जैसे आ, किसी को इन्फ्लामेटरी ग्लूकोमा है तो उसमें आईओपी को कम करेंगे तो टिमोलोल यूज़ कर सकते हैं, एसिटोजोलामाइड यूज़ करेंगे। कॉम्प्लिकेटेड कैटरेक्ट यदि डेवलप हुआ तो लेंस का एक्सट्रैक्शन कर सकते हैं। रेटिनल डिटेचमेंट हुआ तो विट्रेक्टोमी करेंगे। तो ये हमने कंप्लीट करा anterior uveitis. Thank you.